हाय फ्रेंड, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है बहुत ही अच्छे और स्वस्थ होंगे। आज मैं आप सबके लिए कुछ ऐसी वीडियो लेके आई हूँ जिसको देखकर आप चौंक जाएंगे कि ऐसा भी हो सकता है, जिससे आप अपने फैमिली की बहुत ही अच्छे से देख रेख भी कर सकती हैं और
खुद का भी बहुत ही अच्छे से देख रेख कर सकते हैं। चलिए फ्रेंड, वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर मेरी वीडियो आपको ज़रा सा पसंद आएगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। क्या होता है फ्रेंड, जब हम इस तरह से चक्कू लेके आते हैं और बहुत दिन तक इसको ऐसे ही रखे रहते हैं तो इसमें एक कालापन आ जाता है और ये कम चलने लगता है, जिससे फ्रेंड हम इसको जल्दी यूज नहीं करते और इसको फेंक देते हैं। तो फ्रेंड इसको कभी भी हमको फेंकना नहीं है, बस आप लीजिए एक कोलगेट, उसको इस तरह से इसमें मसाज कर दीजिए। देखिए फ्रेंड, अभी ये काला लग रहा था लेकिन अभी देखिएगा बिल्कुल ये अच्छे से क्लीन हो जाएगा। ये देखिए मैं बाद में इसको धुल के लेके आई हूँ। ये देखिए कितनी लाइट, कितना चमक रहा है और ये बहुत ही दिनों तक चक्कू चलेगा और आप इसको फेंक नहीं पाएंगे। तो फ्रेंड ये टिप्स आपको कैसी लगी प्लीज़ कमेंट कीजिएगा। अब चलते हैं अपने हम नेक्स्ट टिप्स की तरफ। क्या होता है फ्रेंड, जब भी हम बहुत दिन तक कप यूज का यूज करते हैं तो वो जल्दी ख़राब हो जाता है और जो इसमें अंदर जो इसके अंदर होता है उसमें थोड़ा सा पीलापन आ जाता है, जिससे क्या होता है फ्रेंड हम इस कप को यूज नहीं कर पाते हैं और इसको फेंक देते हैं। ये इस कप में होता है जो हम डेली यूज करते हैं। डेली यूज करने वाला कप जल्दी ही ख़राब हो जाता है।
और
और फ्रेंड कुछ कप की डिज़ाइन ऐसी होती है कि हमारा हाथ वहाँ तक नहीं पहुँच पाता और वो ऐसे ही उसका पीलापन बना होता है। तो फ्रेंड उसके लिए आपको कुछ नहीं करना, बस आपको इसमें थोड़ा थोड़ा नमक डालना है और लेना है कोलगेट। कोलगेट आपको इस तरह से इसको लेना है और उस पर लगा देना है। लगाने के बाद फ्रेंड इसमें एक चम्मच लीजिए या कोई स्क्रबर लीजिए और इसको अच्छे से इसको मालिश कर दीजिए। ये देखिए फ्रेंड, जिस तरह से मैं चम्मच से मिला रही हूँ उस तरह से आप मिला लीजिए। फिर जब जिससे आप बर्तन धुलती हो उससे आप इसको अच्छे से इस तरह से रगड़ लीजिए। जहाँ जहाँ आपको लगता है कि इसमें बहुत ही गंदा है तो आप वहाँ अच्छे से उसको रगड़ने के बाद ही इसको धुलिएगा। रगड़ने के बाद इसको दो मिनट तक इससे ऐसे ही रख देना है। रखने के बाद में अगर आप इसको धुलेंगे तो बहुत ही अच्छे से ये साफ़ हो जाएगा। आपको लगेगा कि ये भी नया नया ही कप आया है। ये देख सकते हैं इस तरह से आपको इसको थोड़ी देर ऐसे ही रखना है। उसके बाद में ही इसको अपने जहाँ आप धुलती हो उसको वहाँ धुल लीजिए। जिससे आप जो डेली यूज करती हैं, जो आप बर्तन धुलती हैं उसी से आपको धुलना है और आपको इसमें एक्स्ट्रा कुछ भी नहीं करना है। बहुत ही अच्छा ट्रिक है फ्रेंड, मैं आपको अभी धुल के दिखा रही हूँ। ये देखिए फ्रेंड, मैं धुल के लाई हूँ, कितना साफ़ लग रहा है। ये बस आप इसको दो मिनट तक इस तरह से रख दीजिए, बिल्कुल भी ये देखिए सफ़ेद सफ़ेद एकदम से दिख रहा है। जितना भी इसकी गंदगी थी वो अच्छे से बाहर निकल गई है, बिल्कुल भी ये साफ़ हो चुका है। अब इसे आप आराम से यूज कर सकती हैं। ये बहुत ही अच्छा ट्रिक है फ्रेंड ये, और ये आपको बहुत ही ज़्यादा काम आएगा। जब भी आपको लगे कि मेरा कप ख़राब हो चुका है, ये गंदा लग रहा है दिखने में, तो बस आप एक चुटकियों में इसको अच्छे से साफ़ कर सकती हैं। तो फ्रेंड ये टिप्स आपको कैसी लगी प्लीज़ कमेंट कीजिएगा। अब चलते हैं अपने हम नेक्स्ट टिप्स की तरफ।
क्या होता है फ्रेंड, जब भी हम कहीं बाहर रहते हैं, शहर में रहते हैं, तो क्या होता है कि हम जो आटा होता है वो बाहर से ही लेके आते हैं। तो कभी-कभी ये होता है कि हम इसको खुला आटा ले आते हैं और ये हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत ही हानिकारक होता है। तो फ्रेंड, अगर आप इस तरह से आटा, अगर आप शहर में हो, अगर आप इस तरह से आटा लेके आती हो तो आप उसे चेक कर लीजिए ये आटा शुद्ध है या नहीं। वरना अगर आप यही आटा खाती रहेंगी या अपने फैमिली को खिलाती रहेंगी तो आप तो बीमार होंगी होंगी, आपकी फैमिली, आपके बच्चे भी इसको खाकर, इसमें कोई भी प्रोटीन नहीं होती और ये बहुत ही बेकार आटा होता है। तो फ्रेंड, इस आटे को हम कैसे चेक करें कि आपको शुद्ध आटा मिले। अगर आप घर पर ही इसको अच्छे से चेक कर सकती हैं कि ये आपका मिलावटी वाला आटा तो नहीं। फ्रेंड, ये बहुत ही अच्छा यूजफुल ट्रिक है और इसको यूज करना ही चाहिए। जो आप अपने मतलब खुला आटा लेती होंगी तो आप इसको ज़रूर यूज कीजिएगा। आपको करना कुछ नहीं है, ना कुछ इसमें तिकड़म होता है, बस आपको अपना दिमाग लगाना है और इसको यूज करके कैसे करना है वो हमको सीखना है। तो फ्रेंड, आपको लेना होगा एक गिलास पानी। हाँ फ्रेंड, आपको एक गिलास पानी लेना होगा। पानी लेने के बाद एक चम्मच आटा उस पानी में आप इस तरह से डाल दीजिए। डालने के बाद फ्रेंड आप इसको अच्छे से इस तरह से मिलाइए। देखिए जिस तरह से मैं मिला रही हूँ उस तरह से आपको इसको मिलाना है अच्छे से। पहले हमको इसको ऐसे ही, आपको ठंडा पानी लेना है, गर्म पानी बिल्कुल भी नहीं लेना है, इसमें ही ठंडा पानी ही लगता है। ये देख सकते हैं फ्रेंड, मैंने एक गिलास में आधा पानी लिया है और पानी लेने के बाद एक चम्मच इसमें मिला दिया है। मिलाने के बाद इसको अच्छे से हम इस तरह से मिला लेंगे। ये देखिए फ्रेंड, इस तरह से आपको मिलाना है। अगर एकदम से ये घुल जाता है तो आप समझ लीजिए कि आपका आटा एकदम से अच्छा और अच्छी क्वालिटी का है। तो आप इसे ऐसे ही चेक कर सकती हैं। तो फ्रेंड, ये टिप्स आपको कैसी लगी प्लीज़ कमेंट कीजिएगा। अब चलते हैं अपने हम नेक्स्ट टिप्स की तरफ। क्या होता है फ्रेंड, हम इस तरह से चावल लेते हैं, लेके आते हैं और उसको बीन ऊन कर रख देते हैं, मतलब साफ़ कर कर उसको रख देते हैं। हमारे यहाँ ऐसा ही होता है, हमारे यहाँ सबके यहाँ ऐसा ही होता है। और फ्रेंड क्या होता है कि इसमें बहुत जल्दी कीड़े पड़ जाते हैं। अगर बरसात का मौसम हो तब भी वो जल्दी इसमें कीड़े पड़ जाते हैं। इसमें कीड़े क्यों पड़ते हैं? क्योंकि इसमें थोड़ा थोड़ा सीढ़ापन आ जाता है, इसीलिए इसमें कीड़ा या घुन पड़ जाता है। कीड़ा और घुन पड़ने के बाद इसको हमको बहुत ज़्यादा साफ़ करना पड़ता है और जल्दी खाने का मन भी नहीं करता है। तो फ्रेंड क्या करें हम जो इससे छुटकारा पा सके, इसके लिए आपको कुछ नहीं करना, बस आप आपका थोड़ा सा टाइम लगेगा और आप इसको अच्छे से कर सकेंगे। उसके लिए आपको इसमें कुछ भी नहीं करना है, बस आपको इसको साफ़ कर लेना है। साफ़ करने के बाद में माचिस तो हर किसी के घर में होता ही है, उसको लेना है और इसमें अच्छे से मिला देना है। जब भी आप अपने डिब्बे पर इसको मतलब जो डिब्बे में आप भर कर रखती हैं उस बस उसी में आपको रखना होगा। बहुत अच्छा तरीका है।
थी।
और फ्रेंड अगर आपके चावल में कीड़े भी पड़ते हों, अगर माचिस की ये तीली डाल देंगे तो चावल में कीड़े बिल्कुल भी नहीं पड़ेंगे। तो चलिए फ्रेंड हम आपको बताते हैं कि इस तरह से हम किस तरह से चावल को रख सकते हैं। पहले आपको तीली लेनी है, उसके बाद में जिस डिब्बे में आपको रखना उस डिब्बे में आपको पहले इस तरह से तीली डाल लेनी है। डालने के बाद आपको चावल इसमें डाल लेना है। चावल डालने के बाद में आपको थोड़ी सी तीली और डाल देनी है। बिल्कुल आप एक माचिस इसमें यूज कर सकती हैं, एक माचिस में आपका अच्छे से ये हो जाएगा। इसमें ना ही कीड़े पड़ेंगे और ना ही इसमें घुन आएगा और ना ही ये सीड़न इस चावल में आ सकते हैं। ये बहुत ही यूजफुल ट्रिक है फ्रेंड, बस आपको यूज करना है, बस इसी तरह से आपको इसको रख देना है। ये हमेशा के लिए अच्छा, इसी तरह से आप बनाएंगे चावल तो देखेंगे आपका चावल वैसे का वैसे ही रहेगा। तो फ्रेंड ये टिप्स आपको कैसी लगी प्लीज़ कमेंट कीजिएगा और ऐसे ही अच्छी अच्छी टिप्स आपको मैं रोज़ लेके आती ही रहूँगी। चलिए फ्रेंड हम वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं। वीडियो को समाप्त करने से पहले अगर मेरी वीडियो आपको ज़रा सा भी पसंद आएगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक सब्सक्राइब शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा।